Hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए रोजाना LIVE CLASS, जिसमें हम लोग डिस्कस करते हैं आपके प्रॉब्लम को, मैथ्स से रिलेटेड जो भी आपके डाउट है, जो भी आप कुछ पूछना चाहते हो लाइव चैट में आप लिख सकते हो और उसके बाद हम लोग उसे सॉल्व करेंगे। तो अभी आपके एग्जाम आने वाले हैं, प्रैक्टिस आप लोग करना स्टार्ट कर चुके होंगे। जो भी आपके डाउट्स है बच्चों, क्वेश्चन जो भी है आपके सामने उसे टाइप करिए और फिर इसे मैं सॉल्व करूँगा, ठीक है। तो I hope आप लोग स्टडी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, जो भी आप प्रॉब्लम फेस कर रहे होंगे, जो भी डिफिकल्टीज आ रही है, उसके जो भी डाउट्स है वो आप यहाँ पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में से शेयर जरूर करिए ताकि आपके जो फ्रेंड है उनको भी लिंक मिल जाए कि भी क्लास स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है बच्चों। चलो फटाफट बताओ भी क्या डाउट है, किसको क्या पूछना है, जल्दी से Comment Box में लिखो बच्चों। मैं वेट कर रहा हूँ बच्चों आप लोगों के डाउट्स का, आप लोगों की प्रॉब्लम का, जो आप पूछना चाह रहे हो फटाफट कमेंट करो भी। मैं लाइव चैट में देख रहा हूँ, अभी तक मेरे पास कोई किसी का डाउट नहीं आया है, तो भाई फटाफट डाउट जो भी है आपके लिए बच्चे उसे कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। जल्दी पूछो भाई, अभी किसी भी बच्चे ने कमेंट नहीं किया है अभी। अच्छा, यस्टरडेज आंसर, अच्छा ठीक है, लास्ट डे मैंने एक क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर बता रहे हो, ठीक है, नाइन वन टू फाइव, ठीक है बच्चे। बाकी क्वेश्चन जो भी है क्वेश्चन टाइप करो, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन का मैं वेट कर रहा हूँ, जल्दी से रिप्लाई करो, ठीक है। और ये लिंक शेयर कर दो बच्चों ताकि आपके जो फ्रेंड है, बाकी फ्रेंड वो लोग भी ज्वाइन कर सकें क्लास को, ठीक है। जो सेम डे होता है, जिस दिन भी कोई क्वेश्चन पूछता हूँ उसी दिन सेम डे करके ही लाइव चैट में शाम तक आप लोग लाइव चैट के जैसे ओवर हो जाता है, बाद में Comment Box में उसका आंसर आप लोग बता सकते हो, ठीक है। अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, जल्दी से क्वेश्चन टाइप करो, क्वेश्चन टाइप करो बच्चे, क्वेश्चन टाइप करो, मैं क्वेश्चन देखना चाह रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन टाइप करो। कल का आंसर आ गया, मैंने देख लिया, कल का आंसर यही है। अच्छा, आज का क्वेश्चन भी आ गया, find the value of eight x plus sixty divide by x, आगे क्या है? अच्छा, सिंप्लीफाई करना है इसे, आगे लिखा नहीं is equal to what, question पूरा नहीं है, सिंप्लीफाई करना है या इसके इक्वल टू क्या है ये नहीं लिखा है, क्वेश्चन पूरा लिखो, या फिर इसको सिंप्लीफाई करना है सिर्फ। अगर सिर्फ सिंप्लीफिकेशन ही करना है, आ, इसमें इतना डिटेल में लिखा नहीं है सर क्या करना है। फाइंड द वैल्यू ऑफ, किसकी वैल्यू फाइंड आउट करें, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इक्वेशन में देखो लास्ट में लिखा होगा इज इक्वल टू किसके इक्वल है, ये नहीं आया मेरे पास, अभी भी नहीं आया है।
चलो जो क्वेश्चन है क्वेश्चन लिख देता हूँ, बाकी फटाफट अब मुझे ये बता दो कि भाई आगे इसके इक्वल टू क्या है, इक्वल टू इसकी वैल्यू क्या है, ये अभी बताया नहीं है। तो जैसे क्वेश्चन बोला है मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, क्वेश्चन एज it is जैसे गिवन है, find the value of eight x, eight x plus sixty divide by four है। क्वेश्चन पूरा नहीं है बच्चों, इसमें वैल्यू किसकी फाइंड आउट करनी है, सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन है, इसको सिंप्लीफाई करना है बस, ठीक है। तो सिंप्लीफिकेशन के लिए क्या करेंगे, अब ये देखो यहाँ पे क्या है कि अगर आप फोर के टेबल से एट को भी डिवाइड कर सकते हो और समहाउ सिक्सटी को भी डिवाइड कर सकते हो, बट डायरेक्ट डिवाइड नहीं करोगे, आपको कुछ ना कुछ कॉमन लेना पड़ेगा। तो इन दोनों नंबर की अगर बात करें, दोनों में फोर का टेबल कॉमन है, ठीक है। फोर अगर कॉमन लोगे बच्चों इसके अंदर, ठीक है, फोर अगर कॉमन लेते हो यहाँ पर, तो भाई अंदर क्या है, अगर फोर ले चुके हो तो आपके पास टू बच जाएगा, ठीक है, यानी कि फोर टू जा एट होता है तो टू बच जाएगा, ये टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब सिक्सटी को रफ में कहीं पे डिवाइड करके देख लो फोर के टेबल से क्या आंसर आता है। तो जब सिक्सटी को फोर के टेबल से डिवाइड करोगे तो आपके पास ये फोर वन जा फोर हो गया, ठीक, मतलब मैं यहाँ डिवाइड नहीं, यहाँ डिवाइड ऐसे, ये तो एलसीएम हो गया, यहाँ कर लेता हूँ, ठीक है। ये फोर फोर वन जा फोर हो गया और उसके बाद ये यहाँ से टू आ जाएगा, ठीक है, टू आ गया और जीरो, और उसके बाद फोर फाइव जा ट्वेंटी, यानी कि हमारे पास फिफ्टीन आंसर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं फिफ्टीन लिख दूंगा, फोर कॉमन ले लिया, जब इसके अंदर मल्टीप्लाई होगा फोर टू जा एट होता है और फोर फिफ्टीन जा या फिफ्टीन को फोर से मल्टीप्लाई करोगे सिक्सटी आएगा, और नीचे आपके पास डिवाइड में यहाँ पे फोर है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कॉमन आ गया, अब हम इसे कट कर सकते हैं, ऐसे प्लस में प्लस में कभी भी कट नहीं करते, इसको बाहर कॉमन निकाल के कट करते हैं। अब ये फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, ठीक है, तो ये सॉल्व हो गया। बचा गया आपके पास वन बचा, वन को लिखने की जरूरत नहीं होती, वन से मल्टीप्लाई करोगे सेम रिजल्ट आता है, ठीक है। तो ये एक्चुअल में दिख ये रहा है, ये बचा है, जिसे हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं, वन भी लिखने की जरूरत नहीं है, वन से मल्टीप्लाई करोगे तो सेम रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि टू एक्स फिफ्टीन हमारे पास ये आंसर आ गया है, ठीक है। इसी टाइप का एक क्वेश्चन मैं दे देता हूँ, जब तक नेक्स्ट क्वेश्चन कोई बच्चा लिख रहा है या टाइप कर रहा है। एक क्वेश्चन मेरी तरफ से है जिसको सिंप्लीफिकेशन ही सिंप्लीफिकेशन का ही क्वेश्चन दे देता हूँ कि सपोज ऐसा ही क्वेश्चन हो आपके सामने और ये हो कि fifty six y plus fifty six y plus eight divide by eight है, ठीक है। बहुत इजी क्वेश्चन है, तो और इसे सॉल्व करो और इसका आंसर बताओ क्या आता है। बहुत इजी है, बिल्कुल इसी तरीके से सॉल्व होगा जैसे ये इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया है। अच्छा, अभी तक भी किसी किसी दूसरे बच्चे ने क्वेश्चन पूछा नहीं है, तो बच्चे क्वेश्चन पूछो, बाकी बच्चे भी क्वेश्चन ज्वाइन करो और क्वेश्चन पूछो फटाफट। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताओ भी, ठीक है, बताओ क्या आंसर होगा इसका।
हम्म, अभी तक किसी का आंसर नहीं आया है, बहुत इजी सा क्वेश्चन है। अच्छा, एक ने आंसर किया है, ठीक है, एक का आंसर मैं देख पा रहा हूँ, एक बच्चे ने आंसर किया है, ठीक है, अच्छा ठीक है, हम्म सिक्सटी है, अच्छा ये seven y plus one answer बता रहे हो, ठीक है। बाकी देखते हैं बाकी बच्चों का क्या आंसर आ रहा है। Seven y plus eight answer आ रहा है। अरे अलग अलग आंसर नहीं आएगा, सेम आंसर आएगा भाई। आ, लगता है मुझे सॉल्व करना पड़ेगा। देखो अब यहाँ पे क्या है, 56 को भी अगर देखो बच्चों, 56 को भी और 8 को भी, ये दोनों ही 8 के टेबल में आते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे 8 को कॉमन ले लेंगे, ठीक है, और नीचे भी 8 है, तो इसको सिंप्लीफाई करना थोड़ा सा ईजी हो जाएगा, ठीक है। किस तरह से, जरा एक बार देखो ध्यान से भी, इसको सिंप्लीफाई करना थोड़ा सा ईजी हो जाएगा अगर मैं कॉमन में ले लेता हूँ, एट ले लेता हूँ तो, ठीक है। इसके लिए मैं क्या करूँगा कि भाई ये मैंने एट कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे तो ये सेवन वाई हो जाएगा, ठीक है। अब एट कॉमन ले चुके हो आप, तो अंदर क्या बचेगा, देखो एट वन जा एट होता है, एट बाहर निकाल लोगे तो ये बचेगा क्या, वन बच जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास यहाँ वन हो गया, और नीचे एट डिवाइड में ये, इस एट को और इस एट को कैंसिल कर दोगे, बच क्या गया, तो कहोगे सर बच गया सेवन वाई प्लस वन, ठीक है। तो seven y plus S R ने आंसर किया है तो उसका आंसर करेक्ट है। तो इस तरह से सॉल्व करना है, एट नहीं बचेगा क्योंकि एट तो हम लोग कॉमन ले चुके हैं ना। कॉमन का मतलब ये होता है कि दोनों जितनी भी टर्म्स होती हैं एक्सप्रेशन में सबको ही सब में से कॉमन लेना होता है, इसमें से भी लेना होता है, इसमें से लेना होता है। चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो बच्चे, इजी क्वेश्चन था ये तो, ठीक है। इस टाइप के और भी क्वेश्चन चाहिए तो बोलो, फिर और भी प्रैक्टिस कराएंगे, या फिर कोई और प्रॉब्लम किसी और बच्चे ने पूछना है। जिस जिस बच्चे ने ज्वाइन कर लिया बच्चे एक बार कमेंट में अपना नाम और सिटी लिख दो, कहाँ से ज्वाइन किया और क्या नाम है आपका बच्चे, ताकि मुझे पता लग सके किस किस बच्चे ने ज्वाइन कर लिया, ठीक है। ठीक है, सब बच्चे भी जहाँ से ज्वाइन किया है जिस प्लेस से लिख सकते हो, और क्वेश्चन पूछो भी। अच्छा ठीक है, एक बच्चे ने बता दिया सर मैं तो यहाँ से देख रहा हूँ, ठीक है, ओके। क्वेश्चन पूछो बच्चे, क्वेश्चन क्वेश्चन नहीं है या सारी प्रॉब्लम सॉल्व है? रिप्लाई नहीं आया है मेरे पास। क्वेश्चन पूछो बच्चे Comment Box में, मैं लाइव चैट बार बार देख रहा हूँ, मेरे पास क्वेश्चन अभी आप लोगों ने पूछा नहीं है, तो क्वेश्चन जल्दी जितनी जल्दी पूछोगे फिर मैं उतने ज़्यादा क्वेश्चन कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। एक बच्चे ने बता दिया सर मैं नागालैंड से देखता हूँ, ठीक है भाई नागालैंड से देखते हो भाई। क्वेश्चन पूछो, एस आर क्वेश्चन पूछो बच्चे, मैथिली कोई क्वेश्चन है तो पूछो बच्चे, अगर क्वेश्चन नहीं है तो फिर आज जल्दी क्लास वाइंड अप कर देंगे फिर तो।
कोई और क्वेश्चन है या वाइंड अप कर दी क्लास? हम्म, आज ज़्यादा बच्चे ज्वाइन नहीं कर पाए हैं तो क्वेश्चन भी कम होंगे हमारे पास। ज़्यादा बच्चे होंगे तो ज़्यादा क्वेश्चन आ गया। What value will come when sixty eight, sixty A divide by fifteen? Sixty A लिखना चाह रहे हो या सिक्सटी ए का क्या मतलब है? Sixty A divide by fifteen, A भी है इस क्वेश्चन के साथ या ए ऐसे गलती से टाइप हो गया है? ए की वैल्यू थोड़ा बताओ, सिक्सटी है या सिक्सटी ए है बच्चे, कंफर्म करो एक बार। सिक्सटी है सिर्फ या सिक्सटी ए है, थोड़ा कंफर्म करो मुझे। I hope मेरी आवाज आ रही होगी। आ, मैंने पूछा है क्वेश्चन में सिक्सटी है या सिक्सटी ए है, उसको कंफर्म करो एक बार। ठीक है बच्चे, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे पूछ लिया है तो उस क्वेश्चन को देखते हैं। यस सर, यस सर, क्या मतलब सिक्सटी ए है ये लिखो ना, या सिक्सटी है सिर्फ या सिक्सटी ए? सिक्सटी ए है, ठीक है। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। ये क्वेश्चन ये है कि भाई अगर आपके पास सिक्सटी ए हो, ठीक है, सिक्सटी ए है आपके पास, अच्छा उसके बारे में बोला जा रहा है कि इसे फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे, सिक्सटी ए को फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा ये बताना है, ठीक है। अलजेब्रा बेस्ड है, वो सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, जैसे सिक्सटी ए है तो आप ऐसे लिखोगे सिक्सटी ए डिवाइड बाई फिफ्टीन लिख दोगे, ठीक है। अब क्या है, ए तो वेरिएबल है और जो नंबर है ये कांस्टेंट होता है। देखो एक्सप्रेशन, कोई भी एक्सप्रेशन होता है उसमें दो चीजें होती है, इक्वेशन या एक्सप्रेशन की बात करें, अलजेब-, अलजेब्रिक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन की बात करें, इसमें दो चीजें होती है, आइदर वेरिएबल होगा, ठीक है, वेरिएबल होगा, और इसके अलावा वेरिएबल के अलावा एक चीज और होगी, कांस्टेंट होगी। अब दोनों की मीनिंग समझ लो, कांस्टेंट क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है। वेरिएबल का मतलब है कोई भी लेटर हो सकता है, A B C D X Y Z, ठीक है, कोई भी लेटर हो सकता है। मैं एक एग्जाम्पल के लिए लिख रहा हूँ कि ए बी सी डी इस टाइप से हो सकता है। अब कांस्टेंट का मतलब होता है नंबर्स, कोई भी नंबर हो सकता है, वन टू थ्री कुछ भी, फिफ्टीन सेवनटीन वन हंड्रेड फोर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। कोई जैसे मैंने फोर हंड्रेड फाइव लिख दिया, कोई भी नंबर हो, तो जो भी नंबर होता है यानी कि वो फिक्स्ड है उसे कांस्टेंट बोलते हैं। और वेरिएबल का मतलब ये होता है कोई भी अल्फाबेटिक लेटर होगा या कोई सिंबल भी हो सकता है, और इसकी जो वैल्यू होती है वो चेंज हो सकती है। Variable that vary, constant that remain same, ठीक है, ये चीजें। अब जैसे ये एक्सप्रेशन है सिक्सटी ए डिवाइड बाई फिफ्टीन, ये क्वेश्चन है, तो इसके अंदर ए जो है आपके पास, ये ए, ए तो यहाँ पे क्या है, वेरिएबल है, और सिक्सटी या फिफ्टीन की बात करें ये कांस्टेंट वैल्यू है। तो कांस्टेंट कांस्टेंट तो आपस में डिवाइड कर देंगे, वेरिएबल एज इट इज रह जाएगा, तो इसको हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो जब फिफ्टीन के टेबल से इसे डिवाइड करोगे, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन और फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, यानी कि ये ऐसा हो गया four A divide by one हो गया। वन लिखने की जरूरत नहीं होती है तो डायरेक्ट लिख सकते हो फोर ए, ठीक है, तो फोर ए आंसर हो गया। बस यही था क्वेश्चन।
यहाँ पे ए कुछ नहीं होना, ए वेरिएबल है, एज इट इज इसको लिख देना है बस, ठीक है। इसी टाइप से अगर दूसरा क्वेश्चन भी अगर पूछूं मैं, एक वैसे प्रैक्टिस के लिए दे देता हूँ, ऐसे और भी कोई क्वेश्चन आ सकते हैं, मतलब इसी टाइप का कि थोड़ा सा ये तो थोड़ा बहुत ईजी हो गया। मान लो 784 डिवाइड बाई टू कर लेते हैं, मतलब या कोई भी वाई ले लेते हैं, हाँ डिवाइड बाई टू कर लो, ठीक है, ऐसे भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा कुछ और भी क्वेश्चन हो सकते हैं, ये तो थोड़ा बहुत ईजी हो गया। कई बार क्वेश्चन क्या होता है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड भी होते हैं, जिसमें जैसे एक ही टर्म है ए है, कुछ और भी हो सकता है, एक्स वाई जेड वाई, मतलब मल्टीपल वेरिएबल भी यूज हो सकते हैं। जैसे for example twelve x plus two y plus sixteen a, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया, डिवाइड बाई टू है। अब इसे सॉल्व करो, ये दोनों क्वेश्चन बहुत ईजी है। फर्स्ट में तो डायरेक्ट कर लोगे, सेकंड में क्या करना पड़ेगा कि सेकंड में इसे कॉमन वगैरह लेकर के इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा और उसके बाद कुछ ना कुछ रिजल्ट आएगा, वो आंसर होगा, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन कर लेना। बाकी अगर मुझे नहीं लग रहा कोई बच्चे ज़्यादा बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं तो हम लोग क्लास ओवर कर सकते हैं, ठीक है। अगर कोई डाउट है तो पूछो, अदरवाइज क्लास ओवर करेंगे। क्वेश्चन है तो पूछो बच्चे, अदरवाइज ये तो दो क्वेश्चन है, आप लोग सॉल्व कर लेना और मुझे कमेंट करके बताना भी इसका आंसर क्या है। दोनों क्वेश्चन बहुत ईजी है, सिमिलर है, जैसे अभी ये अभी जो डाउट्स पूछे थे उन उनसे रिलेटेड ही है क्वेश्चन, ठीक है। चलो क्वेश्चन है किसी के पास तो पूछो, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्व है, आ, किसी के पास कोई डाउट नहीं है। क्वेश्चन है, इसका आंसर बताओ। फर्स्ट वाला का अभी सॉल्व कर लो, सेकंड वाले का बाद में कर लेना चाहिए। और आंसर क्या होगा, आंसर बताओ बच्चों। आंसर नहीं आया अभी, अच्छा ठीक है, आंसर बताओ बच्चे, आंसर क्या आ रहा है, आंसर बताओ। फर्स्ट वाला तो अभी सॉल्व कर सकते हो, बहुत इजी है। अच्छा वेट कर रहा हूँ बच्चे, आंसर का वेट कर रहा हूँ। अभी तक किसी का आंसर नहीं आया अभी। अच्छा एक बच्चे ने रिप्लाई कर दिया है कि सर आंसर होगा ये, ठीक है। एक का आंसर आ गया 394 बोला है, अच्छा ठीक लेते हैं, 394 आ भी रहा है या नहीं आ रहा है। अच्छा ठीक है, रिप्लाई करो बच्चे। अच्छा आंसर चेंज कर दिया, ये आंसर है। अच्छा सेकंड, एक ने फर्स्ट वाले को सॉल्व किया, एक बच्चे ने सेकंड को सॉल्व किया कि ट्वेल्व का सिक्स हो जाएगा सर, टू वन वाई का हो जाएगा, टू वाई का वन वाई हो गया, और ये जो लास्ट में मैंने सिक्सटीन ए दिया है, सिक्सटीन ए का हो जाएगा आ, क्या नाम है एट हो जाएगा। हाँ आंसर करेक्ट है, लेकिन ध्यान रहे अगर वेरिएबल स्मॉल लेटर में दे रखे हैं तो स्मॉल लेटर ही यूज करना है, कैपिटल नहीं बनाना है, ठीक है। अगर कैपिटल दे रखे हैं तो कैपिटल ही कैरी करना है, क्योंकि दोनों की जरूरी नहीं हो कि मैथ्स में दोनों वेरिएबल की मीनिंग सेम हो। अगर, अगर स्मॉल लेटर में दे रखा है क्वेश्चन में तो स्मॉल लेटर में ही सॉल्व करना है, कैपिटल लेटर में दे रखा है तो कैपिटल लेटर में ही सॉल्व करना है, चेंज नहीं करना है अपनी तरफ से, ठीक है। वैसे आंसर करेक्ट है बट चेंज नहीं करना है। कोई और प्रॉब्लम है तो पूछो, कोई और डाउट है, प्रॉब्लम है तो पूछो, अदरवाइज फिर क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। है कोई डाउट? यस या नो बता दो एक बार। किसी बच्चे के पास कोई पूछ, किसी ने कुछ पूछना है तो बच्चे पूछो। हम्म, कोई नहीं क्वेश्चन नहीं आ रहे मेरे पास, क्वेश्चन बताओ बच्चे, क्वेश्चन क्या है? हम्म, ये क्या है, सिक्स एक्स वन है, कोई बात नहीं, six x plus one y, one y भी लिखने की जरूरत नहीं, वाई लिखने से भी हो जाता है, ठीक है। वैसे गलत भी नहीं है अगर वन लिख दो तो, लेकिन उतनी जरूरत नहीं होती। अच्छा ठीक है, अब मुझे नहीं लग रहा कोई ज़्यादा डाउट है बच्चों, तो क्लास ओवर करते हैं, ठीक है। तो आज भी प्रैक्टिस करना, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन इकट्ठे करना, और उसके बाद नेक्स्ट क्लास में जो भी डाउट है उसे पूछ लेना भाई, ठीक है। चलो फिर अभी कुछ और है तो यस बोलो, अदरवाइज फिर वाइंड अप करते हैं इसको। Sir yes sir I have a doubt, ठीक है डाउट है तो चलो फिर कमेंट करो, फिर पूछो, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूँ, जल्दी से टाइप कर रहा हूँ। क्वेश्चन बताओ भाई क्या है, क्वेश्चन का ही वेट कर रहा हूँ, जल्दी से टाइप करो। और बच्चे सोते रह गए लगता है, ज्वाइन नहीं किया किसी ने, बहुत कम बच्चों ने ज्वाइन किया, ज़्यादातर बच्चे सोते रह गए। अच्छा कोई बात नहीं, जो जगह हैं उनको बेनिफिट होगा, जो नहीं जगह तो कोई बात नहीं, वो उनकी चॉइस है। क्वेश्चन टाइप करो जल्दी, जल्दी टाइप करो बच्चे, क्वेश्चन का ही वेट कर रहा हूँ, जल्दी टाइप करो इसे, जो भी पूछना चाह रहे हो उसे उस क्वेश्चन को पूछो भाई।
अच्छा क्वेश्चन आ गया, फाइंड द वैल्यू ऑफ, किसकी, ये पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू पूछ रहे हो? क्वेश्चन में लिखा नहीं है किसकी वैल्यू फाइंड आउट करना है, सिंप्लीफाई करना। What is the meaning of this, ये इनटू है, इसकी मीनिंग यहाँ पे इनटू ही है, कुछ नहीं है। और यहाँ पे इसको इनटू के लिए यूज़ करेंगे सर, नहीं हाँ कुछ नहीं है, ये बस ऐसे कंफ्यूज करने के लिए ये इनटू के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसको यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है तो इनटू ही है बस ये, ठीक है। ये बच्चे वैसे क्या नाम, ये अभी इनटू के लिए यूज़ होगा, ये बस ऐसे कंफ्यूज करने के लिए डाला गया है, ठीक है। ये जो सिंबल जो दिखा रहे हो कुछ नहीं है सिंपल, ये बस इनटू करने के लिए थोड़ा सा कंफ्यूज किया गया है, ठीक है। तो जैसे क्वेश्चन पूछा है उसके अकॉर्डिंग ही इसे सॉल्व कर लेता हूँ मैं। और ये जो सिंबल है, वैसे ये एक्चुअली जब बुलियन अलजेब्रा पढ़ोगे बड़ी क्लास में, इलेवंथ क्लास में जब जाओगे तो बुलियन अलजेब्रा या बड़ी क्लास में पढ़ोगे तब जा कर के चीज़ें आएगी, तो वो वहाँ पे अलग है। लेकिन यहाँ पे अलजेब्रिक एक्सप्रेशन में इसकी जो मीनिंग कह रहे हो ये बस कुछ नहीं है कि एंड, देखो दो चीज़ें होती है, ये होता है एंड, ठीक है, और एक और होता है ये और होता है, ठीक है, ये दो चीज़ें होती है। इसको एंड यूज़ करते हैं, इसको और यूज़ करते हैं। ये एंड का मतलब ये होता है कि जब बुलियन अलजेब्रा में होता है, एंड का मतलब ये होता है कि भी जब कोई कंडीशन होती है, जैसे मान लो ए ए कंडीशन है, बी कंडीशन है, ठीक है, और इसमें मान लेता हूँ सी कंडीशन या फिर डी कंडीशन, तो जब भी इन दोनों के बीच में एंड लग जाता है, ठीक है, एंड लग जाता है, तो इन दोनों के बीच में जो चीज़ कॉमन आ रही है उसको कंसीडर कर लिया जाता है। और जब इसे और लगा लेते हैं इसके बीच में, ये वाला से और, और का मतलब यह होता है कि भी ए का भी जो चीज़ें हैं वो भी इंक्लूड होगा, बी का भी, क्या नाम है, सी का भी इंक्लूड होगा, डी का भी इंक्लूड होगा। फॉर एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि भाई ये एंड का मतलब यहाँ पे क्या है, जैसे ए के पास कोई नंबर है वन टू थ्री है और बी के पास नंबर है टू थ्री फोर है, ठीक है, एक एग्जाम्पल लेके बता रहा हूँ। सी के पास एक नंबर है, मान लेते हैं फाइव सिक्स सेवन है, और क्या नाम है एट, डी के पास कोई नंबर मान लेते हैं सेवन एट नाइन है। तो जब भी आपको बोला जाए कि भाई ए, वैसे आप छोटी क्लास में नहीं है, बड़ी क्लास में ए एंड बी कैलकुलेट करो। ए एंड बी का मतलब ये होता है कि भाई ए एंड बी का मतलब ये होता है कि भी ए और बी में जो चीज़ कॉमन आ रही है, अब ए और बी के पास कॉमन देखोगे तो दोनों के पास ये थ्री थ्री टू टू दोनों के पास है, तो उसे तो ए एंड बी बोल दिया जाता है, ठीक है, यानी कि इसका आंसर क्या होगा, टू थ्री हो जाएगा। और जब और बोल दिया जाता है, सी और डी और की बात की जाती है, सी और डी अगर और कैलकुलेट करना है हमें, तो यहाँ पे क्या होता है, ये सारे एलिमेंट आ जाते हैं, सी के सारे एलिमेंट, ठीक है, ये जो सी पहले आ रहा है इसके सारे एलिमेंट, सारे एलिमेंट का मतलब है फाइव भी आएगा, सिक्स भी आएगा, सेवन भी आएगा। और डी की बात करें, डी के भी सारे एलिमेंट, ठीक है, तो डी के सारे एलिमेंट हो। अब यहाँ पे देखो कि कुछ चीजें ऐसी जो रिपीट हो रही है, यानी कि कॉमन आ रहा है, तो सेवन देखो यहाँ पे भी है, सेवन यहाँ पे भी है, तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को दो बार लिखने की जगह एक बार ही लिखा जाएगा, ठीक है। तो देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये सारे के सारे जितने भी चीजें थी यहाँ पे फाइव सिक्स सेवन, देखो फाइव सिक्स सेवन आ गया, और यहाँ पे क्या है seven eight nine, seven eight nine, यानी कि ये जो सिंबल है और, और और की मीनिंग यहाँ पे यूनियन हो जाता है। यूनियन का मतलब ये होता है कि वो सारे एलिमेंट जो ए में ये सी में है और डी में दोनों आएंगे। अगर कोई कॉमन है तो उसको टू टाइम्स नहीं लिखना है। और एंड का मतलब ये होता है इंटरसेक्शन होता है, ठीक है, एंड का मतलब यहाँ पे इंटरसेक्शन होता है। इसकी मीनिंग ये होती है कि दोनों चीजों में, चाहे ए और बी की बात करें, दोनों में जो कॉमन आ रहा है, कॉमन का मतलब जो, जो दोनों के पास है, तो टू और थ्री दोनों के पास है, ठीक है। वैसे ये बड़ी क्लास में, लेकिन अभी जो क्वेश्चन पूछा है उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, ये अलजेब्रिक एक्सप्रेशन के हिसाब से। जैसे क्वेश्चन है कि थ्री एक्स अब ये इंटू के लिए यूज हो गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपसे बोला जा रहा है कि सिक्स, सिक्स एक्स, और ये फिर एक सिंपल सा ऐसा सिंबल यूज कर लिया, इसके बारे में कुछ नहीं बताया जा रहा है। जब कुछ नहीं बताया जा रहा है तो इसका मतलब हम लोग प्लस का साइन यूज कर, एंड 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 नहीं, इंटू का साइन यूज कर लेंगे, ठीक है, बस कंफ्यूज करने के लिए। यानी कि ये कह सकते हो three x into six x into two, ये है क्वेश्चन, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई कर लो, तो नंबर्स को एक तरफ लिख लेता हूँ मैं, six multi three multiply by six multiply by two, और ये जो एक्स एक्स है टू टाइम्स है, तो ये एक्स मल्टीप्लाई बाई एक्स, ठीक है, ये हो गया। अब जब इसे सिंप्लीफाई करके अलग से आंसर निकालूं तो थ्री सिक्स जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, यानी कि थर्टी सिक्स तो ये आ गया। और ये जो एक्स एक्स है टू टाइम्स है, तो इसे एक्स स्क्वायर लिख लोगे, ठीक है। छोटी क्लास में इसका कोई इतना खास मीनिंग नहीं है, ठीक है, हो सकता है may be type printing error हो, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है ये, ठीक है। क्योंकि जब बड़ी क्लास में जाओगे, जब सेट्स वगैरह पढ़ोगे या बुलियन, बुलियन एल्जेब्रा वगैरह पढ़ोगे, बुलियन एल्जेब्रा, तो वहां पर जाके एक्चुअल में इसकी मीनिंग बाद में समझोगे। और कोई क्वेश्चन है इसके अलावा? कोई और क्वेश्चन है तो पूछो। I hope clear हो गए होंगे, डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट है तो पूछो, अदरवाइज क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। ज़्यादा क्वेश्चन है नहीं आज, ज़्यादा बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया है तो फिर हमारे पास क्वेश्चन भी कम हो गए। जितने ज़्यादा बच्चे होते हैं उतने, इसलिए मैं कहता हूँ कि भाई लिंक वगैरह शेयर करो, ज़्यादा बच्चे ज्वाइन करेंगे ज़्यादा प्रॉब्लम होगी हमारे पास, ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस हम लोग कर पाएंगे, ठीक है। अभी कुछ पूछना है तो पूछो, अदरवाइज फिर क्लास वाइंड अप करता हूँ बच्चों। क्वेश्चन क्लियर हो गया तो यस लिख दो, अगर नहीं हुआ तो दोबारा एक्सप्लेनेशन चाहिए, जिस स्टेप में पूछना चाह रहे हो उस स्टेप से फिर डिस्कस कर लेंगे।
नो, नहीं क्लियर हुआ कुछ नहीं बच्चे, वो इनटू के लिए यूज हो रखा है, वो जो सिंबल है आ, वो जो सिंबल है वो इनटू के लिए क्लियर, इनटू के लिए यूज हो रखा है, ठीक है। यहाँ पे उसके बारे में कोई डेफिनेशन नहीं दे रखी है, तो हम लोग उसे इनटू के इनटू की तरफ समझ लेंगे, इनटू है वो, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन का सिंबल है। और बस कुछ नहीं, मल्टीप्लाई करना था, सारे नंबर एक साथ मल्टीप्लाई कर लिया, जो वेरिएबल बचा x x x two times था इसलिए मैंने एक्स का स्क्वायर लगा दिया, ठीक है। तो चलो फिर ठीक है, फिर क्लास वाइंड अप करते हैं। कोई प्रॉब्लम हो तो भाई क्वेश्चन लिख के रखना, जब नेक्स्ट क्लास कल कल सुबह जब आऊँगा, सुबह लाइव लेकर आऊँगा, तो उस टाइम अपने क्वेश्चन टाइप कर लेना, ठीक है। तो अभी मैं टाटा कर रहा हूँ, बाय बाय कर रहा हूँ, और ये क्लास ओवर कर रहा हूँ। और हाँ, अगर कोई डाउट रहता है, रह जाता है तो अच्छा, अब देखो बाद से सो के जगने वाले देर से हैं। What is what is ratio of y plus nine, y plus nine comparison किसके साथ करोगे? कंपैरिजन करने के लिए कुछ है नहीं। अच्छा भाई, अब लेट लतीफ आगे, मैं तो क्लास वाइंड अप करने वाला था भाई, अब क्वेश्चन आ रहे हैं बच्चे, अब ज़्यादा देर नहीं करूंगा, ठीक है, बहुत लेट आते हो भाई। अब देखो छः बजे क्लास स्टार्ट करूंगा, अगर साढ़े छः बजे ज्वाइन करोगे तो भी कोई बात नहीं हुई। क्वेश्चन पूरा नहीं है सक्षम, क्वेश्चन पूरा लिखो। वाई प्लस नाइन क्या, किसके साथ कंपैरिजन कर रहे हो? वाई प्लस नाइन, क्वेश्चन पूरा नहीं है, ये क्वेश्चन नहीं ले सकता। अच्छा, उसके बाद ये Hariya took a loan to build his house, he has to pay pay back rupees two thousand seven hundred fifty every month for two year, how much how much will he pay back in two year, ठीक है। uh, एक इसकी एक तरह से इंस्टॉलमेंट समझ सकते हो कि टू से टू सेवन फाइव जीरो इसकी इंस्टॉलमेंट हो गई वन मंथ की, ठीक है, टू ईयर के लिए, टू ईयर के लिए कैलकुलेट करना है। It means you have to multiply it by the twenty four, twenty four से मल्टीप्लाई करोगे आंसर आ जाएगा। कैसे, जरा देखो। तो इस क्वेश्चन के लिए बच्चे ऐसे करेंगे, ये क्वेश्चन है, तो पहले तो ये लिख लो मंथली इंस्टॉलमेंट जो दे रखा है वो क्या है, एक तरह से मंथली इंस्टॉलमेंट है, ठीक है। तो यहाँ लिखोगे मंथली इंस्टॉलमेंट, और ये हमारे पास कितना है, तो ये जैसे आपने बताया कि टू मैं देख पा रहा हूँ टू सेवन फाइव जीरो, ठीक है, तो ये लिख दिया मैंने rupees two seven five zero. अच्छा, टाइम क्या दे रखा है, तो टाइम की अगर बात करें तो टाइम है हमारे पास टू ईयर है, टू ईयर को हम लिख सकते हैं two year is equal to two multiply by twelve that is equal to twenty four months के इक्वल टू हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद हमें नेक्स्ट हमसे पूछा गया है कि भाई अमाउंट रिटर्न जो करना है वो अमाउंट कितना होगा। It means you have to calculate the amount, final amount कितना होगा जो हमें रिटर्न करना है, ठीक है, या फिर फाइनल अमाउंट कह लो या रिटर्न अमाउंट कह लो, एक ही बात है, ठीक है, ये कैलकुलेट करना है। तो इस क्वेश्चन के लिए हमें क्या करना होगा कि भाई जो मंथली इंस्टॉलमेंट है उसके अकॉर्डिंग हमें अमाउंट निकालेंगे। तो ये लिख सकते हो कि final amount ठीक है, अमाउंट लिखने से भी चल जाएगा, फाइनल अमाउंट ना भी लिखो तो फाइनल अमाउंट या टोटल अमाउंट या सम ऑफ अमाउंट एक ही बात है सबका। तो जो भी इंस्टॉलमेंट है, ठीक है, इंस्टॉलमेंट जो है उस इंस्टॉलमेंट को मल्टीप्लाई कर लोगे नंबर ऑफ, या फिर टाइम कह सकते हो, टाइम से मल्टीप्लाई कर लोगे नंबर ऑफ मंथ जितने भी हैं उससे। तो ये हमारे पास 2750 है और इसे 24 से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। चलो बच्चों मल्टीप्लाई करो, मुझे भी बताओ भी क्या रिजल्ट आ रहा है। बहुत ईजी सी कैलकुलेशन है। 2750 को हमें मल्टीप्लाई कैसे करना है, 24 से करना है, ठीक है। चलो बताओ भी क्या रिजल्ट आ रहा है, वेट कर रहा हूँ मैं आप लोगों के रिजल्ट का, आंसर का, ठीक है। जो भी आपको लगता है कि सर ये आंसर आ सकता है बताओ कमेंट करके, ठीक है। मल्टीप्लीकेशन करो, बहुत ईजी सी कैलकुलेशन है, सब लोग कर सकते हैं। जल्दी से कैलकुलेट करो, ज़्यादा टाइम मत लो और बताओ भाई क्या आंसर आ रहा है। तो जो भी आंसर आपका मल्टीप्लीकेशन करके आ जाएगा। अच्छा, एक बच्चे ने बता भी दिया सर 66,000 आएगा। बाकी बच्चे बताओ क्या आंसर है। भी कमेंट डिलीट नहीं करना होता है सक्षम, अगर एक बार कमेंट कर दिया तो कर दिया, ठीक है, बाद में देखना होता है, तुम डिलीट कर दोगे, डिलीट मत किया करो कमेंट भाई, टाइपिंग एरर हो गई कोई बात नहीं, डिलीट मत किया करो, क्योंकि बाद में कोई बच्चा अगर रिकॉर्डेड क्लास देखता है तो उनको पता तो लगे कि भाई क्वेश्चन क्या पूछा था तुमने, ठीक है, और फिर उसे कुछ पूछना हो सब ऐसे क्वेश्चन समझ नहीं पाएगा, ठीक है, क्योंकि जो बाकी बच्चे जो लाइव नहीं देखते हैं, बाद में रिकॉर्डेड वीडियो देखते हैं एक तरह से, तो उनके लिए ये होता है वो लाइव चैट को भी देखते हैं, जहाँ से क्या होता है उनको क्वेश्चन पता लगता है कि किसी ने क्वेश्चन क्या पूछा था और सर सोल्यूशन क्या दे रहे हैं, ठीक है। तो जो भी क्वेश्चन बच्चों आप लोग टाइप करते हो उसे रिमूव मत किया करो, ठीक है, रहने दिया करो, या फिर बाद में तुम ही खुद दोबारा देखना चाहोगे और तुम्हें रिवीजन के लिए चाहिए होगे सर ने हमें कैसे एक्सप्लेन किया था, एक बार दोबारा वीडियो को देखना चाहोगे तो वहाँ तुम्हें भी जरूरत पड़ेगी, तुमने क्या पूछा था, फिर सर ने कैसे समझाया था, इस चीज़ के लिए। तो कमेंट रिमूव करने की जरूरत नहीं है। अच्छा ठीक है, मैं देख पा रहा हूँ दो बच्चों का आंसर आ गया कि सर 66,000 है। हाँ ठीक है बच्चे, यही आंसर है इसका, 66,000 ही हमारा आंसर हो जाएगा। तो आप लोग लिख सकते हो जो फाइनल अमाउंट आ जाएगा वो 66,000 आ जाएगा, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट और भी किसी को, किसी के पास कुछ क्वेश्चन है तो फटाफट पूछो भाई, लेट ज्वाइन करने वाले जल्दी क्वेश्चन पूछो भाई, मैं तो क्लास ओवर करने वाला था, ठीक है, अभी मैं किसी भी टाइम ओवर कर दूंगा अगर क्वेश्चन नहीं आए तो। किसी के पास क्वेश्चन है तो पूछो। फाइनल अमाउंट आ गया ना, 66,000 आ गया, ठीक है। जिसने पूछा उस बच्चे ने तो रिप्लाई किया ही नहीं भैया। क्वेश्चन समझ में आ गया ना, बहुत ईजी क्वेश्चन था, मंथली इंस्टॉलमेंट दे रखा था, हमें टोटल निकालना था कि कितना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछो। सर माय आंसर इज, ठीक है, ठीक है, हाँ राइट है आंसर तो ठीक है, करेक्ट है बच्चे, 66,000 ही आएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर यही है 66,000। अच्छा बाकी बच्चे भाई क्वेश्चन पूछो। सक्षम क्वेश्चन दोबारा टाइप कर लो अगर क्वेश्चन है तो, उस क्वेश्चन में कोई मिस्टेक थी, प्रॉपर टाइप नहीं किया था तुमने, अब टाइप कर लो क्वेश्चन।
Sir please give homework based on the algebraic expression. ठीक है, अभी देता हूँ अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के ऊपर ना, ठीक है, कई सारे देता हूँ, मुझे बाद में जब क्लास ओवर हो जाए आराम से सॉल्व करना, सॉल्व करने के बाद मुझे कमेंट करके बताना आ, वीडियो के एंड में। ठीक है, लो बच्चे जैसा क्वेश्चन पूछा है तो कुछ क्वेश्चन मैं अपनी तरफ से फ्रेम कर देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले सिंप्लीफिकेशन के बेस्ड ऊपर क्वेश्चन करता हूँ। ठीक है, लो क्वेश्चन नंबर वन ये हो जाएगा कि five y plus sixteen x plus one hundred forty, ठीक है, वन हंड्रेड फोर्टी डिवाइड बाई, नहीं इसको कर लेते हैं फिफ्टी का, चलो ठीक है अब कर दिया तो कर दिया। ये है आ, ये एक एक्सप्रेशन है, ठीक है, और इसमें सब्ट्रैक्ट करना है आपको three y plus three y plus four x plus one twenty, ठीक है, इसको सिंपली सॉल्व करना है। ये क्वेश्चन एक ये हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड में दे देता हूँ कुछ और भी, find the value of x के लिए, find the value of x, ठीक है, इसके लिए दे देता हूँ, जहाँ पे मैं क्वेश्चन कुछ इस टाइप से बना रहा हूँ कि फाइव नहीं वाई वाला नहीं लेंगे भाई, एक्स वाला ही लेंगे। ठीक है, आ, तो मैंने ये find the value of x और उसके बाद जो इक्वेशन है बच्चों वो इस तरह से हो जाएगा कि five hundred x plus one twenty, ठीक है, is equal to one two four x. ठीक है, अब इसे सॉल्व करना, इसमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करना बहुत इजी क्वेश्चन है। अच्छा, इसके अलावा क्वेश्चन नंबर थर्ड इसमें दे देता हूँ कि भाई ये four x plus four x plus b is equal to, ये बच्चे इसी टाइप का है, जैसे ये सेकंड क्वेश्चन है उसी टाइप से ये है, इसमें भी वही है, बस मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ। Find the value of x b is equal to sixteen, एक मिनट, ये यहाँ पे यहाँ जो b है, ये जो b है आपके पास ये एक कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है, वेरिएबल नहीं होगा, कांस्टेंट वैल्यू होगी, तो ये 16 प्लस ए है। ठीक है, यहाँ से x की वैल्यू, इस वाली वैल्यू को फाइंड आउट करना है, तो a और b के टर्म में आपके पास आंसर आ जाएगा, ये कैलकुलेट कर लेना। अच्छा, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर भी दे देता हूँ, जहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ कि भाई एक क्वेश्चन दे देता हूँ, प्लस माइनस का भी हो गया, एक मल्टीप्लाई डिवाइड टाइप का भी दे देता हूँ। ठीक है, तो मैं ले लेता हूँ भाई twenty four y x plus sixteen sixteen y x, ठीक है, और ये जो कंप्लीट है ये डिवाइड होगा भाई एटीन एक्स वाई से। ठीक है, तो इसको भी सॉल्व कर लेना। उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन और दे देता हूँ मल्टीप्लाई बेस्ड पे कि भाई आपके पास आ, कोई भी x प्लस वाई है, ठीक है, x प्लस वाई है और इसे मल्टीप्लाई करना है सिक्सटीन से, ठीक है, सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करना, और इसके अलावा एट है और सिक्सटीन सिक्सटीन ए प्लस कुछ भी ले लेते हैं, वन फिफ्टी टू बी ले लेते हैं, ठीक है। इसको पूरा सॉल्व करना, सिंप्लीफाई करना, इस तरह की जो फॉर्म है इसे पूरा कंप्लीट एक्सपेंड कर देना है। इसको एक्सपेंड या ब्रैकेट में लिख भी देता हूँ, इसमें आपने क्या करना है, एक्सपेंड करके जो भी आंसर आता है वो कमेंट करना। तो बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन है, इसे सॉल्व करना। बाद में जब वीडियो कंप्लीट हो जाए तो मुझे ये इन सारे क्वेश्चन के आंसर Comment Box में बताना कि क्या क्या आंसर है। कल मैं जब देखूँगा उससे पहले आप लोग कमेंट कर देना, शाम तक कमेंट कर देना, ठीक है। अच्छा ठीक है, तुम नहीं समझ, तुम नहीं पढ़े, तुमने नहीं पढ़ा है बच्चे, बाकी बच्चे ने तो पढ़ा है, उनके लिए क्वेश्चन है। तुम बाकी और भी कोई डाउट है तो पूछो। अच्छा एक क्वेश्चन पूछा सेक्शन ने, सर इसको और इसको प्लस करना है। अरे भाई बहुत ईजी है भाई, डेसिमल को प्लस करना है। Sir sir can you make a video on the chapter fourteen तो क्लास फिफ्थ। अरे हाँ भाई, क्लास क्लास फिफ्थ की फोर्टीन चैप्टर की वीडियो ना मे भी आज शाम को या कल सुबह तक आएगी, क्योंकि मैं आजकल ना मेरा शेड्यूल बिजी है, काफ़ी बिजी हो गया बच्चों, इसलिए मैंने स्कूल भी जाना होता है मुझे, तो कुछ मैं आजकल टाइम नहीं दे पा रहा हूँ, ठीक है, जिस वजह से क्लास आपकी अर्ली मॉर्निंग मुझे लेके आनी पड़ती है। मुझे स्कूल जाना होता है, स्कूल के बाद लेट लेट नाइट में आता हूँ, फिर मैं प्रॉब्लम हो रही है आजकल टाइम की वजह से मैं चैप्टर फोर्टीन नहीं बना पा रहा हूँ। मे बी आज आज रात को या फिर कल सुबह, कल सुबह का मतलब है कल नौ बजे के आसपास मैं लेके आ जाऊँगा कल, ठीक है। बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर लास्ट चैप्टर करवा दीजिए, ठीक है बच्चे, आज शाम को, आज शाम को, शाम का मतलब है शाम को मैं आऊँगा, रात को आपकी क्लास, रात को late in the evening video आ जाएगी, इसका फर्स्ट पार्ट लिया आऊँगा, या फिर कल मैं इसका फर्स्ट पार्ट तो हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, ठीक है। अच्छा सक्षम, तुमने एक क्वेश्चन पूछा है, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये बच्चे ये, ये क्वेश्चन नोट कर लेना, सॉल्व कर लेना। अच्छा मैं नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ भाई, जैसा कि यहाँ पे बच्चे ने दिया है कि सर इसको डेसिमल में प्लस करने में क्या प्रॉब्लम आ रही है भाई, इतना मुश्किल तो है नहीं क्वेश्चन कि seventeen seventeen eight nine six eight nine six decimal zero zero है, और हमें इसमें प्लस क्या करना है, प्लस करना है five six seven decimal three four. ये तो सब लोग कर सकते हैं भाई, मुझसे पहले सॉल्व करो भाई, ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन है नहीं बच्चों, सब लोग मुझसे पहले सॉल्व करो, इसका आंसर बताओ। देखो जब भी आपके पास डेसिमल में नंबर होता है तो सबसे पहले एक बातचीत पता होनी चाहिए कि प्लेस वैल्यू सिस्टम आपको क्लियर होना चाहिए। अगर प्लेस वैल्यू सिस्टम क्लियर है, ठीक है, प्लेस वैल्यू सिस्टम का मतलब ये है कि भाई मान लो यहाँ डेसिमल है, ठीक है, डेसिमल है, तो डेसिमल के अगर लेफ्ट साइड जाओ तो ये आपके पास वन प्लेस होता है, उसके आगे जाओ तो वन प्लेस के बाद आपके पास ये टेन प्लेस होता है, फिर उसके बाद हंड्रेड प्लेस होता है, हंड्रेड के बाद थाउजेंड प्लेस होता है, थोड़ा और आगे जाओ थाउजेंड के बाद टेन थाउजेंड प्लेस होता है, और इधर बात करें तो वन बाय टेंथ प्लेस होता है, उसके बाद वन बाय हंड्रेड प्लेस होता है, और इधर बात करें तो वन बाय थाउजेंड प्लेस होता है। हमें जब भी कैलकुलेशन करना होता है, जो भी नंबर है बच्चे, ठीक है, तो जो भी नंबर है उसके लिए हमें क्या करना होता है कि उसको एज it is लिखो और डेसिमल के नीचे डेसिमल, डेसिमल के नीचे डेसिमल लिख करके नंबर लिखना होता है। हम लोग अक्सर करते हैं क्या है, कैलकुलेशन करने में मिस्टेक नहीं होती है, नंबर को लिखने में मिस्टेक होती है। देखो मैंने यहाँ पे डेसिमल लगा दिया और जो भी नंबर था प्रॉपर लिख दिया। जब सेकंड नंबर लिखोगे तो सबसे पहले डेसिमल लगाओ, डेसिमल के लेफ्ट साइड में जो नंबर है उसे लिखते चले जाओ, जैसे ये सेवन सिक्स फाइव हो गया, और उसके बाद राइट साइड में जो नंबर है उसे लिख लो। अब जो भी बोला गया प्लस करने के लिए बोला गया तो प्लस कर दो, माइनस करने के लिए बोला गया तो माइनस कर लो, बस इतना ही करना था। अब इसके प्लस कर लो, प्लस करना मुझे लगता है कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। डेसिमल जहां है एज it is वहीं पे लगा दो। अब उसके बाद ये सॉल्व करते चले जाओ, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा प्रॉब्लम होनी चाहिए थी इस क्वेश्चन में। आ, तो आप ये एट और फाइव को ऐड करोगे तो आपके पास थर्टीन और ये वन बोरो भी क्या फोर्टीन हो गया, ठीक है। फोर्टीन का आपने यहाँ पे फोर लिख दिया और वन जो है ये सेवन में वन ऐड हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। तो इस तरह से मतलब प्लस करना is not problem नहीं है। प्रॉब्लम पता है क्या होती है, हम लोग डेसिमल को प्रॉपर तरीके से प्लेस नहीं करते, नंबर को ठीक से नहीं लिखते, तो हमारी कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो कैलकुलेशन ठीक करने के लिए ये है कि डेसिमल का ध्यान रखना है, डेसिमल पहले एक नंबर फर्स्ट नंबर लिख लो जो भी है, उसके बाद जब सेकंड नंबर लिखोगे तो डेसिमल के नीचे डेसिमल लगाओ और जो भी नंबर है लेफ्ट साइड या राइट साइड में जो नंबर है उसको एज it is उसके अकॉर्डिंग लिख दो। अच्छा ठीक है। अब कहते हैं what is the formula of the perimeter octagon. देखो किसी भी क्लोज फिगर की बात करें बच्चों, चाहे वो टू डी क्या नाम है वो ट्रायंगल हो, ट्रायंगल हो, रेक्टेंगल हो, क्वाड्रिलेटरल हो, क्या नाम है क्वाड्रिलेटरल हो, या फिर पेंटागन हो, ऑक्टागन हो, किसी भी किसी भी क्लोज फिगर का अगर आपको पेरीमीटर निकालना है तो उसका सबसे सबसे आसान तरीका ये है कि भी पेरीमीटर क्या है, सम ऑफ ऑल साइड्स, जितनी भी साइड है उन सबको प्लस कर दो। तो लिख सकते हो कि पेरीमीटर ऑफ, जैसे अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा सर ऑक्टागन का बता दीजिए, ठीक है, तो ऑक्टागन का भी लिख सकते हो कि पेरीमीटर ऑफ, एक मिनट, कि पेरीमीटर ऑफ ऑक्टागन की अगर बात करें बच्चों, ठीक है, पेरीमीटर ऑफ ऑक्टागन जैसे बोला है कि पेरीमीटर ऑफ ऑक्टागन, तो इसके लिए क्या है कि sum of sum of length, एक मिनट दोबारा ही लिख देते हैं भाई, है ना, sum of length, sum of length of all sides of octagon, ठीक है, यही एक फार्मूला है जिससे बाकी सारे फार्मूला भी बना सकते हो। अब यहाँ ऑक्टागन है, ऑक्टागन की जगह पेंटागन भी हो सकता है, ट्राइंगल भी हो सकता है, ठीक है, ट्राइंगल के अलावा स्क्वायर भी हो सकता है, ठीक है, पेरीमीटर भी हो सकता है, सॉरी पेरीमीटर कह रहा हूँ, पेंटागन, कुछ मतलब कहने का मतलब कोई भी क्लोज फिगर आ जाए आपके पास, उस क्लोज फिगर में जितने भी डायग्राम बनते आए, ठीक है, जितने भी, जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैं एक एग्जाम्पल की तरह जैसे बताना चाहूँ कि फॉर एग्जाम्पल, एक मिनट, कि भाई आप लोग, एक मिनट, जैसे आप लोग छोटी क्लासेस में, एक मिनट, जैसे सेट स्क्वायर लेते हो, ठीक है, सेट स्क्वायर की अगर बात करूं, सेट स्क्वायर लेते हो, सेट स्क्वायर लेते हो, ठीक है, एक मिनट मैं देख रहा हूँ, अभी मुझे सेट स्क्वायर मिल जाता है, तो अगर उसकी बात कर ले तो उसकी भी बात करें तो उसमें जैसे आप लोग ज्योमेट्री वगैरह में यूज़ करते हो, सेट स्क्वायर यूज़ करते हो, ठीक है, तो ठीक है, जैसे ये है, ये एक एग्जांपल लेके चल रहा हूँ मैं, ठीक है, कि भाई ये मैंने एक एग्जांपल लिया कि भाई आपके पास ये ट्राइंगल हो गया, ठीक है, फॉर एग्जांपल ये आप लोग यूज़ करते हो, ये ट्राइंगल यूज़ करते हो, ठीक है। अब ये जो ट्राइंगल है एक तरह से जो आप देख रहे हो बच्चों, ये एक्चुअल में क्या है, यहाँ पे ये भी एक क्लोज फिगर है, ठीक है। अब ये जो क्लोज फिगर है आपके पास है, तो अगर इसकी बात करूं, ठीक है, यानी कि ये एक साइड तो इसकी ये होगी, दूसरी साइड ये होगी, तीसरी साइड ये होगी। अब इसका अगर आप लोग बोलो कि सर पेरीमीटर निकाल दो कितना होगा, तो सबसे सिंपल तरीका ये है, तीनों साइड, सपोज इसका नाम मैं रख लेता हूँ ए पॉइंट, इसका मैंने नाम रख लिया बी पॉइंट, इसका नाम रख लिया मैंने सी पॉइंट, और तीनों को अगर सम करने का कर दो इसके, यानी कि जो ए बी की लेंथ होगी इससे, उसके बाद जो बी सी की लेंथ होगी वो, और उसके बाद जो सी ए है इसकी लेंथ, इन सब की लेंथ को अगर प्लस कर दोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह बाकी डायग्राम भी अगर बनाना चाहो तो बना सकते हो और उसके अकॉर्डिंग से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो ज़्यादा प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए इसके क्वेश्चन के अंदर। बस हाँ, सर्कल के लिए थोड़ा अलग हो जाता है। अगर सर्कल की बात कर ले बच्चों, ये तो मैं इसकी ट्राइंगल की बात कर रहा हूँ, सर्कल में क्योंकि उसमें साइड नहीं होती तो उसके लिए थोड़ा डिफरेंट है। सपोज कर लो भाई आपके पास कोई भी एक सर्कल है, ठीक है, आ, मान लेते हैं भाई ये आ, एक मिनट यहाँ नहीं, हाँ एक मिनट, आ, कोई भी जैसे दोबारा करते हैं भाई, ठीक है, कि भाई कोई सर्कल है, ठीक है। अब मैं एक सर्कल जैसे ले लेता हूँ, ठीक है, और मान लो सर्कल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब ये सर्कल ड्रॉ कर दिया मैंने, ठीक है। अब सर्कल में बात करोगे भी, सर्कल में तो भाई साइड नहीं होती, ठीक है। एक सर्कल ही ऐसा डायग्राम है जिसमें क्या डायग्राम ऐसा है जिसमें साइड नहीं दिखती है, बट साइड नहीं है तो क्या हुआ, हमारे पास दूसरी चीजें तो है, बाकी चीजें तो है इसके अंदर। बाकी चीजों का मतलब ये है कि आप इसमें रेडियस का यूज करते हो, क्योंकि ये क्या इसमें एक साइड नहीं बना पाते हम लोग। जब हम लोग साइड नहीं बना पाते बच्चों तो बाकी इसके अल्टरनेटिव है, बस ये सर्कल को छोड़ करके बाकी जो आपके पास डायग्राम है सब में आप सम ऑफ लेंथ कर सकते हो। लेकिन इसके अंदर सिर्फ एक सर्कल ऐसा है जिसके अंदर आप क्या कर सकते हो कि भी आप यहाँ पे रेडियस यूज करते हो, बस रेडियस यूज करो। और यहाँ पे मतलब जो हम लोग इसको सरकमफ्रेंस बोलते हैं, सरकमफ्रेंस भी एक तरह से क्या होता है, सरकमफ्रेंस भी एक तरह से बोल सकते हो कि पेरीमीटर ही होता है एक तरह से, बस ये है कि इसमें साइड नहीं बन पाती है। साइड नहीं बन पाती तो हम लोग क्या करते हैं, इस रेडियस को यूज कर लेते हैं। सपोज कर लो आर रेडियस है तो आप लोग क्या बोलते हो कि 22/7 जो कि पाई की वैल्यू होती है, 22/7 ये यूज करते हो, यानी कि 2 पाई आर जो लिखते हो आप लोग, यानी कि 2 मल्टीप्लाई बाय 22/7 मल्टीप्लाई बाय are, ठीक है। बस एक इस रेडियस यानी कि सर्कल को छोड़ करके, ठीक है, बाकी जितने भी डायग्राम आपके पास है बच्चों, उन सारे डायग्राम, चाहे मैं सर्कल की बात कर लूं या फिर मैं ट्राइंगल की बात कर लूं, बाकी जितने भी डायग्राम आपके पास होते हैं उन सब में क्या करना होता है, हमें जो भी लेंथ होती है, साइड की जो लेंथ होती है, जैसे ये आपके पास दिख रहा है, ठीक है, इस ए बी की बात कर ले, बी सी की बात कर ले, ई सी की बात कर ले, इन सबको प्लस करोगे आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आई होप क्लियर हो गया होगा, इसमें कुछ नहीं है। जब भी आपके पास इस टाइप के क्वेश्चन आए तो इसे सॉल्व कर पाओ। अच्छा, अब मैं देख पा रहा हूँ एक क्वेश्चन पूछा है, इन एग्जाम सीमा इज, सीमा क्या लिखना चाह रहे हो, सक्षम लिख रहा है question, in earn Seema rupees one lakh and save rupees fifty thousand and the ratio, find the ratio Seema earn to the money to the save. Question type नहीं किया, पर मैं क्वेश्चन टाइप करने में थोड़ी बहुत मिस्टेक इसमें, प्रॉपर क्वेश्चन लिखा नहीं है, फिर भी जो लिखा है उसके बेस पे मैं क्वेश्चन सॉल्व कर देता हूँ कि वन लाख फिफ्टी थाउजेंड उसकी इनकम है और फिफ्टी थाउजेंड उसकी सेविंग है, ठीक है। और पूछा गया है कि इसकी भी सीमा की जो मनी है और उसकी जो सेविंग है उसके बीच में रेशो क्या होगा, रेशो बता दो, ठीक है भाई, जैसा पूछा है उसके अकॉर्डिंग सॉल्व कर लेते हैं। तो जैसे मैं इस क्वेश्चन को पहले लिख लेता हूँ बच्चों, तो कोई पहले मैं तो इनकम लिख लेता हूँ कि सीमा की इनकम कितनी है। तो इनकम की बात करें तो इनकम है उसकी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है भाई, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड इसकी इनकम हो गई, ठीक है। उसके बाद फिफ्टी थाउजेंड क्या बता रहे हो उसकी सेविंग है, ठीक है। तो सेविंग जो भी सेविंग अमाउंट है वो लिख लेता हूँ। तो सेविंग अमाउंट हमारे पास कितना है, सेविंग अमाउंट हमारे पास है फिफ्टी थाउजेंड है, ठीक है, तो ये भी लिख लिया। अच्छा, अब ratio between money earn and money save, तो यहाँ पे लिख लोगे जैसे क्वेश्चन में पूछा है कि रेशियो फाइंड आउट करनी है हमें, ठीक है, एक मिनट, रेशियो फाइंड आउट करने के लिए बोला है, तो रेशियो फाइंड आउट करने के लिए क्या करेंगे, जैसे रेशियो बोला गया आपने सर इन दोनों के बीच का रेशियो निकाल दीजिए, ठीक है, ये क्वेश्चन मार्क हो गया हमारे लिए, क्वेश्चन हो गया। तो इसके अगर सोल्यूशन की बात करें बच्चों तो सिंपल सा तरीका ये है, आप लिखोगे कि रेशियो किसके बिटवीन है, तो रेशियो बिटवीन, ठीक है, तो जो चीज पहले है इनकम है, ratio between income and saving, ठीक है, तो इनकम और सेविंग के हमें रेशियो निकालना है। तो पहले आप क्या करोगे, इनकम ऊपर लिख लोगे और उसके बाद जो नेक्स्ट है आपके पास सेविंग, सेविंग नीचे लिख लोगे, और उसके बाद जब इतने चीज कर लोगे इनकी वैल्यू रख दोगे और इसे सॉल्व कर दोगे, ठीक है। तो ये जो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है ये तो ऊपर आ गया और ये जो फिफ्टी थाउजेंड है ये नीचे आ गया। अब क्या है, जीरो जीरो सॉर्ट आउट करो, आंसर वैसे ही सॉल्व हो जाएगा। फोर जीरो नीचे फोर जीरो ऊपर है, सॉल्व हो गया। फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा fifteen, it means you will get three by one. अब थ्री बाई वन को आप क्या लिख सकते हो, थ्री बाई वन को लिख सकते हो थ्री इज टू वन, यानी कि अब ये कह सकते हो कि सर इसकी जो इनकम है, ठीक है, इनकम की बात करें और इसकी अगर सेविंग की बात करें, इन दोनों के बीच की अगर रेशियो की बात करें तो हमारे पास क्या है, थ्री इज टू वन इसकी रेशियो हो गई, ठीक है। तो बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। अच्छा, क्वेश्चन क्लियर हुआ तो एक बार बता दो, अगर क्लियर हुआ तो यस बोलो, अगर क्लियर नहीं हुआ तो नो भी बोल सकते हो, जहां पे एक्सप्लेनेशन की जरूरत है वहां पे मैं बता दूंगा। अच्छा, उस बीच में एक क्वेश्चन और आ गया है, ऋषभ कह रहा है sir this year question paper NCERT board, NCERT board, अच्छा फिफ्थ इस अरे ये क्या लिखना चाह रहे हो, मैं कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, क्वेश्चन पूछो भाई, ये क्या अपनी पर्सनल बातें बाद में बताना बच्चे, कोई क्वेश्चन है तो पूछो, अदरवाइज क्लास वाइंड अप करता हूँ। आई होप आज की क्लास में जो भी डाउट्स थे जितने भी थे मैं उनको क्लियर कर पाया हूँ, ठीक है। फिर बच्चों अब मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, और भाई जल्दी ज्वाइन करो, देर से जो, हाँ ठीक है, मैथिली ने भी आंसर लिख दिया sir three is to one earning to saving, ठीक है, अर्निंग यानी कि इनकम है, ठीक है, कुछ बच्चे नहीं समझ पाएंगे अर्निंग का मतलब ये, और अर्निंग टू स्पेंड, स्पेंड की मीनिंग भी एक्सपेंडिचर है, ठीक है, एक तरह से कह सकते हैं जो भी है। अच्छा दो क्वेश्चन थे इसके अंदर, मैंने तो फर्स्ट सॉल्व किया, मैथिली ने दोनों पार्ट सॉल्व कर दिए, इनकम वाला भी सॉल्व कर दिया, उसका ये वाला भी, ठीक है बच्चों, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गुड, दोनों पार्ट सॉल्व कर दिया, मैंने तो एक पार्ट सॉल्व किया था इसका, ठीक है, गुड। अच्छा ठीक है बच्चों, फिर इतना ही रखते हैं फिर आज की क्लास में। आ, कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो तो अब अगली क्लास ज्वाइन करना, और सुबह जितनी जल्दी ज्वाइन करोगे जितने ज़्यादा क्वेश्चन पूछ कर सकते हो, ठीक है। तो अगर लेट ज्वाइन करोगे तो भी क्वेश्चन भी लेट पूछ पाओगे और चीज़ें भी आपको कम समझ में आएगी फिर, ठीक है। अब फर्दर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को, अगर है तो जल्दी बोलो, नहीं तो फिर वाइंड अप करें क्लास को। किसी ने कुछ पूछना है? हेलो, यस या नो में रिप्लाई करो भाई, यस या नो में रिप्लाई करो। आ, कोई रिप्लाई नहीं कर रहा अभी। अच्छा एक बच्चा कह रहे सर थैंक्स कह रहे हैं सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो चलो फिर क्लास वाइंड अप करते हैं। आ, अब नेक्स्ट क्लास में पूछना भी आ, कोई बाकी बच्चे कोई क्वेश्चन टाइप कर रहा है क्या? कोई क्वेश्चन टाइप कर रहा है तो बता दो भाई, नहीं तो फिर मैं वाइंड अप करता हूँ, ठीक है बच्चे, मैं इसे वाइंड अप कर रहा हूँ। चलो ठीक है फिर, थैंक यू फॉर वॉचिंग, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। आज की क्लास आपकी ये ओवर करता हूँ यहाँ से मैं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारे जो भी आपके डाउट्स वगैरह हैं क्लियर हो गए होंगे। सुबह जितनी जल्दी ज्वाइन करोगे उतना बढ़िया, ज़्यादा क्वेश्चन पूछ पाओगे। और क्वेश्चन बच्चे पहले से टाइप करके रेडी रखा करो, ठीक है, ताकि आपको पूछने में कोई प्रॉब्लम ना हो, तो आसानी से पूछ सको आप लोग, ठीक है। तो अभी जिन्होंने चैनल Subscribe नहीं किया Subscribe कर लेना दोनों चैनल मेरे, और बाकी अगर Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन जरूर कर लेना। और जितना वीडियो को शेयर करोगे तो आपके दूसरे फ्रेंड भी ज्वाइन कर पाएंगे, फिर हमारे पास ज़्यादा क्वेश्चन हो पाएगा, ज़्यादा प्रॉब्लम हम लोग डील कर पाएंगे, ठीक है। चलो अभी के लिए बाय।